नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. सावन का आखिरी सोमवार आ गया है और इस सोमवार के दिन रक्षाबंधन भी मनाई जाएगी, क्योंकि इस दिन पूर्णिमा है, श्रावण माह की पूर्णिमा तिथि, और ये 3 अगस्त 2020 को है। तो श्रावण माह के इस अंतिम आखिरी सोमवार पर शिव जी को मनाना बहुत आसान है। चावल, जिसे हम पूर्णता का प्रतीक मानते हैं, पूजा में कुमकुम के रंग से अगर आप अक्षत को रंग कर समर्पित करते हैं तो उसका विशेष फायदे मिलते हैं। लेकिन जब शिव जी की बारी आती है तो यहाँ पर अक्षत यानी जो चावल है, चावल के दाने हैं जो टूटे हुए नहीं होनी चाहिए, वो शिव जी पर अर्पित किए जाते हैं। हालांकि पूजा में अक्षत चढ़ाने का अभिप्राय ये होता है कि हमारा पूजन अक्षत की तरह पूर्ण हो। अन्न में श्रेष्ठ होने के कारण भगवान को चढ़ाते समय यह भाव रहता है कि जो कुछ भी अन्न हमें प्राप्त होता है वह भगवान की कृपा से मिलता है। इसलिए हमारे अंदर यह भावना भी बनी रहे कि आपका ये जो सफ़ेद रंग का चावल है ये शांति का प्रतीक है। अतः हमारे प्रत्येक कार्य की पूर्णता ऐसी ही हो और इसका फल हमें शांतिपूर्वक प्रदान करें। इसलिए पूजन में अक्षत यानी चावल अनिवार्य है। अब जैसे हमने कि लिखा है एक मुट्ठी चावल, देखिए 5 दाने चावल के या 11 दाने चावल के या एक मुट्ठी चावल, ये सभी एक ही फल देते हैं। ये मत सोचिए कि 1 किलो चावल चढ़ा देंगे तो ज़्यादा फल मिलेगा, नहीं। मात्र एक चुटकी चावल अगर आप पूरी श्रद्धा के साथ भी शिवलिंग पर अर्पित करते हैं तो आपको पूजा का पूर्ण फल मिलता है। तो इस बार अंतिम सोमवार है और इस दिन एक मुट्ठी चावल यानी सिर्फ अक्षत के थोड़े से दाने आपकी किस्मत को बदल सकते हैं। मन में भाव अच्छी होनी चाहिए। सबसे पहली बात तो आप थोड़ा सा चावल घर से चुन कर ले जाइएगा कि उस उसको टूटा फूटा हुआ ना हो। और शिवलिंग पर अक्षत चढ़ाने से शिवजी प्रसन्न भी होते हैं। अखंडित चावल की तरह अखंडित धन, अखंडित मान सम्मान भी प्रदान करते हैं। लेकिन खंडित चावल कभी भी शिवजी स्वीकार नहीं करते, इसलिए भूल कर भी ऐसा ना करें। तो कैसे अर्पित करें शिवजी पर यह चावल कि शिवजी हाथों हाथ आपकी मनोकामना पूर्ण करें? चलिए विधि जानते हैं। सुबह सुबह नहा धोकर एक लोटा जल और belpatra लेकर मंदिर जाएं, थोड़ा सा अक्षत लेकर। ये जो चावल होता है ना, इसको कहते हैं जब आप मुट्ठी, एक मुट्ठी का मतलब होता है शिवा मुट्ठी, इसको बोला ही जाता है शिवा मुट्ठी। और इस तरह से सिर्फ चावल ही नहीं, अभी तक हमने आपको हर सोमवार की विधि बताई। जैसा कि हमने आपको कहा कि पहले सोमवार को शिवा मुट्ठी अर्पित करना है, दूसरे सोमवार को आपको तिल अर्पित करना है। तीसरे सोमवार को हमने हरी मूंग कहा था और चौथे सोमवार को हमने कहा था जौ अर्पित करना है। तो पांचवें सोमवार को भी खास चीज़ें अर्पित होंगी, उसके बारे में भी हम बताएंगे। लेकिन इस बार जो एक मुट्ठी चावल है, शिवा मुट्ठी जिसे कहते हैं, अगर आप शिवलिंग पर अर्पित करते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में धन की कमी कभी नहीं होगी। देखिए, शिवा मुट्ठी का मतलब होता है कच्चे चावल, यानी पका हुआ चावल नहीं, जो चावल है जो बोरी में आती है जिसे अक्षत कहते हैं, बस आप एक मुट्ठी या कम से कम पांच दाने ही लें, जाकर भगवान को अर्पित कर दें और प्रेम से अपनी मनोकामना कहें, आपकी संपूर्ण मनोकामना पूर्ण होगी। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर mahadev। धन्यवाद।